दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं Urmilesh. सुबह शनिवार को उत्तर प्रदेश की सियासत में अचानक भूचाल सा खड़ा हो गया। विपक्ष की जो सबसे बड़ी पार्टी है समाजवादी पार्टी, उसके कई ऐसे प्रमुख नेता जो akhilesh yadav के काफी नजदीक हैं। akhilesh yadav जो समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष हैं और जो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा जो सरकार है, योगी महाराज की सरकार, उसके विरुद्ध चुनाव की जो तैयारी चल रही है विपक्ष की, उसमें एक प्रमुख धुरी के तौर पे सामने आए हैं। तो जितने akhilesh yadav के प्रमुख कुछ सिपाह सालार हैं, राजनीतिक लोग हैं, उनकी पार्टी के उसमें एक राष्ट्रीय सचिव हैं, प्रवक्ता हैं, इन सब के घरों पर, दफ्तरों पर इन्कम टैक्स की छापेमारी चल रही है। जब मैं आपके सामने बात कर रहा हूं तो उस समय भी इन दिनों एएनआई नाम की एक news एजेंसी काफ़ी महत्वपूर्ण बनी हुई है और एएनआई को कोट करते हुए तमाम वेबसाइटों ने, तमाम टेलीविज़न चैनलों ने जो खबर चलाई है उसके मुतल्लिक rajeev rai, जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव, नेशनल सेक्रेटरी हैं और जो पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, उनको अक्सर टेलीविजन चैनलों पर देखा जाता है समाजवादी पार्टी की तरफ से बातचीत करते हुए। वो और इसके अलावा एक सज्जन हैं मनोज यादव। मनोज यादव भी समाजवादी पार्टी के शीर्ष नेता akhilesh yadav के काफ़ी करीबी माने जाते हैं और एक आरसीएल ग्रुप वो चलाते हैं, जो आरसीएल ग्रुप के वो ओनर हैं मनोज यादव। ये आगरा में इनका दफ्तर है, इनका घर मैनपुरी में है जो akhilesh yadav के बिल्कुल पास है। तो इनके यहाँ भी छापेमारी की गई है और छापेमारी जो चल रही है उसके हिसाब से उत्तर, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के विशाल खंड में akhilesh yadav जब मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो उनकी सरकार में एक ओएसडी थे, उन सज्जन के यहाँ भी विशाल खंड के उनके परिसर में ये छापेमारी चल रही है। तो ये जो सरकार की बहुत जो, जो सरकारी खबरों को देने के मामले में काफ़ी पुख्ता मानी जाती है news एजेंसी इन दिनों एएनआई, उसकी खबर के आधार पर मैं आपके सामने अपनी बात रख रहा हूं। दोस्तों, इस पर akhilesh yadav समाजवादी पार्टी के नेता के अलावा विपक्ष के अनेक नेताओं ने इसकी तीखी आलोचना की है और ट्विटर पर, फेसबुक पर हर जगह कमेंट आ रहे हैं विपक्षी नेताओं के भी। akhilesh yadav ने कहा कि भाजपा को हार का डर जितना ही बढ़ेगा, विपक्षियों पर रेड उतना ही बढ़ेगा।
भाजपा वाले क्या उत्तर प्रदेश की 22 करोड़ जनता पर फिर छापे मारेंगे? उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के चुनाव में, उत्तर प्रदेश के चुनाव मैदान में अभी बिगुल बजा नहीं है औपचारिक तौर पे। निर्वाचन आयोग ने अभी तक घोषणा भी नहीं की है चुनाव की, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को एहसास होने लगा कि वो चुनाव हार रही है। ये akhilesh yadav का दावा है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। मैं तो तब तक नहीं कहूँगा जब तक नतीजा सामने ना आ जाए। लेकिन हमारा ये कहना है कि जो दावा सत्ताधारी दल कह रहा है कि वो 300 से ऊपर सीटें जीतेगा, विपक्ष कह रहा है कि बीजेपी बुरी तरह हार रही है, तो ऐसे दौर में दोस्तों ये जो छापेमारी उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा से लेकर और तमाम जगहों पर, मैनपुरी वगैरह तमाम जगहों पर हो रही है, ये वाकई क्या उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की निराशा को दर्शाती है? क्या हताशा को दर्शाती है? आखिर क्या वजह है? ये भी क्या वजह है कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है दिल्ली में, केंद्र में, तब से जब कभी किसी भी राज्य में चुनाव आता है और वहाँ कोई विपक्षी ताकत भारतीय जनता पार्टी से टकराती है, ऑल ऑफ सडन विपक्षी नेताओं के घरों पर या उनके ऑफिशियल्स के यहाँ छापेमारी शुरू हो जाती है। आपको याद होगा दोस्तों, बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार पहले भी थी, इस वक्त भी है चुनाव के बाद, लेकिन ममता बनर्जी जब चुनाव में बीजेपी को, क्योंकि बीजेपी ने दावा किया था कि वो बिल्कुल बंगाल को इस बार जीत कर दिखा देगी, ममता बनर्जी जमकर लड़ने लगी बीजेपी से, उसके नेताओं के हर तर्क हर दलील के खिलाफ वो दहाड़ती थीं, तमाम तरह के नारे वो भी लगाती थीं। उस वक्त अभिषेक बनर्जी जो उनके भतीजे हैं, उनके यहां छापा पड़ने लगा। इसके पहले छापा नहीं पड़ा था, लेकिन जैसे ही चुनाव का कदमताल शुरू हुआ, जैसे ही बंगाल में चुनावी सरगर्मियाँ तेज हुई, छापेमारी तेज हो गई। टीएमसी के बहुत सारे नेताओं के यहां छापेमारी हुई, कईयों पर इस तरह के केसेस का दबाव बढ़ाया गया, बढ़ाया गया कि बताया जाता है कि बहुत सारे लोग तो यूँ ही टीएमसी छोड़कर बीजेपी में जाने लगे, और जब ममता बनर्जी चुनाव जीतकर फिर से सत्ता में आई तो वे सारे लोग फिर टीएमसी में आने लगे। कमाल की राजनीति है। तो भारतीय जनता पार्टी ने जो प्रयोग बंगाल में किया, जो प्रयोग बिहार में किया, जो प्रयोग हर उस राज्य में किया जहाँ उसको लगता है कि कोई विपक्षी ताकत ताकत के साथ उभर रही है, वहाँ वो छापेमारी शुरू कर देती है, क्योंकि उसका मानना है कि पूरे देश की राजनीति में शुद्ध और पवित्र सिर्फ भारतीय जनता पार्टी है और शेष सारे करप्ट हैं।
सर्वाधिक जो चुनाव खर्च करने वाली पार्टी भारत में है वो आज से नहीं, पिछले कई वर्षों से वो भारतीय जनता पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी सबसे अधिक जिसका इलेक्शन एक्सपेंडिचर है, और ये ऑफिशियल है, ये कोई अपनी ओर से मैं नहीं कह रहा हूँ। आप एडीआर की रिपोर्ट देख लीजिए, आप election commission के डेटा देख लीजिए। इलेक्शन बॉन्ड का पूरा का पूरा जो खेल है वो स्कैम है, लेकिन उस पर भी कुछ नहीं। तो हमारा यह कहना है कि अगर विपक्ष के सारे लोग, सारी पार्टियाँ गड़बड़ हैं, सब में गड़बड़ी है, तो ये चुनाव के दरमियान ही क्यों छापे पड़ते हैं? छापे चुनाव से पहले भी पड़ने चाहिए, दरियाफ्त पहले भी होनी चाहिए। अब आप देखिए अभिषेक बनर्जी के मामले में, उनकी उनकी धर्मपत्नी के मामले में अब बिल्कुल खामोशी सी है। ये क्या खेल है? तो उत्तर प्रदेश में जो इन्कम टैक्स की छापेमारी आज शनिवार को सुबह से हो रही है, क्या वह भारतीय जनता पार्टी की चुनावी पराजय का संकेत है? क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी परेशान है, बदहवास है? क्या उसको लगता है कि समाजवादी पार्टी की तरफ से जो चुनौती मिल रही है और जनता का ऑल ऑफ सडन जिस तरह समर्थन दिख रहा है समाजवादी पार्टी को, क्योंकि समाजवादी पार्टी ने साल भर या चार साल पहले, पांच साल पहले इतना जबरदस्त काम नहीं किया था। लोग समाजवादी पार्टी से बहुत निराश थे कि एक प्रमुख विपक्षी पार्टी होने के बावजूद भी ये उत्तर प्रदेश में सरकार की विफलताओं के खिलाफ उस तरह से काम नहीं कर रही है। लेकिन ऐसा लगता है कि भले विपक्षी दल के नेता मौजूदा सरकार से चाहे जितने निराश हों, भले जितने निष्क्रिय भी हों थोड़े, लेकिन जनता ज्यादा निराश है और ज्यादा सक्रिय होकर वो मौजूदा सरकार की मुखालफत कर रही है। तो जनता के प्रेशर में शायद निष्क्रिय विपक्षियों को भी उत्साह आ गया है और यही कारण है कि बीजेपी परेशान है। तो इन छापों का एक, इन छापों की व्याख्या इस प्रकार भी की जा रही है। अब देखना है कि यह व्याख्या सही है या गलत है, ये कुछ दिन में बिल्कुल बात सामने आ जाएगी। और दूसरी खबर दोस्तों हफ्ते की जो है, हम हफ्ते की अनेक खबरें आपके सामने पेश कर सकते हैं, लेकिन हमारा यह कहना है कि जो इस हफ्ते की सबसे बड़ी जो खबर है वो मैं उसकी एक संक्षिप्त समीक्षा आपके सामने कर कर अपने कार्यक्रम को मैं पेश करता हूँ। दूसरी जो हमारी आज सबसे बड़ी खबर है वो election commission. और न्यूज़ क्लिक के दर्शकों को अच्छी तरह याद होगा कि हमने पहले भी इस वारदात, इस वा, इस वाकया से पहले भी कहा है अपने कार्यक्रमों में कि भारत के निर्वाचन आयोग की जो विश्वसनीयता है, जो प्रामाणिकता है, जो निष्पक्षता है, वो पिछले कई वर्षों से संदिग्ध हो गई है।
एक ऐसा election commission जिसे साउथ एशिया ही नहीं बल्कि तमाम विकासशील देशों के स्तर पर सबसे भरोसेमंद प्रामाणिक election commission माना जाता था, और जिन छोटे मझोले विकासशील देशों में चुनाव होते थे पहली बार या दूसरी बार या तीसरी बार, या किसी विवादास विवादास्पद स्थितियों में चुनाव संपन्न कराए जाते थे, तो हमारे देश के election commission को इनवाइट किया जाता था कि आप आइए, कंडक्ट करवाइए इलेक्शन या कम से कम निगरानी कीजिए। आज हालत है कि उस election commission की, जिसे टीएन सेशन से लेकर और जेएम लिंगदोह तक इस तरह के जो इलेक्शन कमिश्नर्स थे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स थे, उन्होंने विश्वसनीयता प्रदान की थी, उसकी विश्वसनीयता को रौंदा जा रहा है, बुरा हाल कर दिया गया है। और ऐसी स्थिति में दोस्तों जाहिर है दबाव सत्ता का होगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। क्या निर्वाचन आयोग पर जो बातें पहले कही गई हैं, क्या वो वाकई साफ-साफ दिखाई दे रही हैं? मैं ये सवाल आज इसलिए उठा रहा हूं कि हमारे देश के कुछ प्रमुख अखबारों ने यह खबर छापी है कि 16 नवंबर को प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के एक, एक बहुत बड़े ओहदेदार, जो भारत के प्रधानमंत्री के प्रमुख सचिव हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, पी के मिश्रा साहब, उनकी सदारत में, उनकी अध्यक्षता में होने वाली एक बैठक में चुनाव आयोग की पूरी टीम, यानी तीनों निर्वाचन आयुक्त, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो इलेक्शन कमिश्नर्स, इन सबको बैठने की उस बैठक में इंटरैक्ट, उस इंटरैक्शन में शामिल होने की जो ऑनलाइन मीटिंग थी, उसमें एक तरह से विवश होना पड़ा। शुरू में उन्होंने संकोच किया, शुरू में हिचकिचाहट दिखाई कि क्या प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से जो बैठक की जा रही है उसमें इलेक्शन कमिश्नर को, जो जिनकी निष्पक्षता, पारदर्शिता बहुत आ, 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 स्थापित है, क्या ऐसे में जाना ठीक होगा? लेकिन अंततः न जाने क्या हुआ, अब अंदर अंदर क्या हुआ ये कैसे कोई जानेगा, लेकिन उनको उनको इंटरेक्शन में शामिल होना पड़ा। तो इस तरह से भारत के निर्वाचन आयोग को, निर्वाचन आयोग के सबसे जो बड़े प्रतिनिधि हैं इलेक्शन कमिश्नर्स, उनको पीएमओ के प्रमुख सचिव की बैठक में जाना पड़ा। ये ऐसा अतीत में कभी शायद नहीं देखा गया, क्योंकि जितने पूर्व निर्वाचन आयुक्त हैं या पूर्व मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं, उन्होंने भी अखबारों में बयान देकर या लेख लिखकर इस घटना को अभूतपूर्व बताया है। ऐसे में सवाल उठता है कि अभी प्रदेशों में चुनाव होने जा रहे हैं, 2024 का चुनाव होना है, क्या election commission की मौजूदा टीम सत्ताधारियों के समक्ष अगर इस तरह से समर्पित होगी तो क्या वो निष्पक्षता अपनी बरत पाएगी? पहली बात। और दूसरी बात कि सिर्फ निष्पक्षता बरतने की बात नहीं है, निष्पक्षता दिखनी भी चाहिए। पारदर्शिता केवल होनी नहीं चाहिए, पारदर्शिता को होते हुए दिखना भी चाहिए लोगों को। लोकतंत्र का यह तकाजा है। तो दोस्तों, मैं बिल्कुल आखिर में कहूंगा कि दरअसल इलेक्शन कमिश्नर्स जो भी होते हैं, उनका नैतिक बल, उनकी मर्यादा और उनका साहस कि वो कभी भी समर्पित नहीं होंगे, किसी भी दबाव में, दबाव में नहीं आएंगे। अगर ये दक्षता, ये क्षमता कम होती है तो जाहिर है पूरी की पूरी संस्था प्रभावित होती है। और ऐसे में आर्टिकल 324 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान का अनुच्छेद 324, जो अपने देश में इलेक्शंस को नियंत्रित और निर्देशित करने की सारी की सारी व्यवस्था से डील करता है, क्या ये वक्त नहीं आ गया है कि हम उस अनुच्छेद को संशोधित करने के लिए सरकार पर दबाव बनाएं? क्या हम भारत के लोग क्या ये महसूस नहीं करते कि भारत के निर्वाचन आयोग की जो दक्षता है, जो क्षमता है, जो निष्पक्षता है, उस पर लगातार सवाल उठ रहे हैं? और अगर सवाल उठ रहे हैं तो क्यों न निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की प्रक्रिया को बदला जाए, क्यों न उसमें संशोधन किया जाए? भारत के निर्वाचन आयोग में जो नियुक्त होते हैं आयुक्त, उनकी नियुक्ति सरकार करती है, राष्ट्रपति के आदेश से होता है, लेकिन दरअसल वो कैबिनेट के जरिए जाता है। तो अगर भारत में अनेक कॉन्स्टिट्यूशनल जो पोजीशंस हैं उनमें अगर कमेटियां बनी हुई हैं जिसमें विपक्ष के नेता की भी उपस्थिति होती है, कई ऐसी प्रशासनिक संस्थाएं हैं जहां पर इस तरह की जो मीटिंग होती हैं कि कई लोग उसमें शामिल होते हैं, तो क्यों नहीं भारत के आ, मुख्य जो न्यायाधीश हैं, विपक्ष के नेता हैं, माननीय प्रधानमंत्री देश के हैं, इन सबको मिलाकर कोई ऐसी कमेटी हो, और गणमान्य लोग भी लिए जा सकते हैं, फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर्स लिए जा सकते हैं, और ऐसी गण-, गणमान्य लोगों की एक कमेटी, साझा कमेटी निर्वाचन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करे और सरकार का जो एकाधिकार हो, एकाधिकार जो इस समय है, भारत के निर्वाचन आयोग की नियुक्ति में, वो खत्म हो। तो ये एक प्रमुख मुद्दा मैं आपके सामने छोड़े जाता हूं। इन्हीं शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।